एक लेडी जिसके हस्बंड की अभी अभी रिसेंटली डेथ हुई है वो अपने बच्चों को बचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है हैलो फ्रेंड्स आज के हमारी मूवी A Good Woman Is Hard To Find 2019 की एक थ्रिलर हॉल्डूर्ड मूवी है इस मूवी के कैरेक्टर की डेवलोप्मेंट देखकर आपको भी मज़ा आएगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देजेगा कमेंट भी कर देजे जिसे चैनल को बहुत सपोर्ट मिलते हैं तो बीना किसी देख़ जिसे तरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमारी में क्यारेक्टर जिसका नाबहें सारा यह हमें खुन से लगा पर दिखती है जब यह सब क्या हुआ था यह हमें आगी पता चलेगा मुवी थोड़े से ही पास्ट में स्टार्ट होती है सैरा अपने बच्चों को लेकर क्रोसरी शॉप में आई हुई थी वहाँ पर उसका बेटा एक चॉकलेट खाकर उसका व्रैपर नीचे ही डाल देता है एक इंप्लॉई ने नोटिस किया और एक व्रैपर वो सारा को देता है यता है तुम्हें इसके लिए पे करना पड़ेगा सैरा चेकाउट के लिए गई तब इंप्लॉई उस पर नजही रख रहा था वो अपने बैसे चेक करती है तो उसके पास बील पे करने के लिए फुल अमाउंट नहीं है कुछ चीजे वो बाई करना कैंसल कर देती है कैशर भी उसे समझ लेती है कहती है हम सब लोग इस वर्क से कुजर चुके है तुम सिर्फ डटे रहना सारा हमेशा अपने बच्चों का बहुत खैल रखती है उन्हें रात में स्टोरीज भी सुनाती है वो एक सिंगल मदर है तो आज रात अपने आपको प्लीस करती है नेक्स डे वो पुलिस के पास आई हुए हम देख सकते है वो अपने पती के बारे में पूछ रही थी वहाँ की पुलिस इंचास उससे कहती है कुछ चीजे दबी ही रहे यही अच्छा होता है सारा के पती के साथ एक इंसिटेंट हुआ था और उसकी डेथ हो चुकी है इसके बाद नेक्सिन में सारा अपने मदर के पास आई है सारा का बेटा बेन कि कभी भी एक भी बात नहीं पोलता जब उसके फादर की डेथ हुई तो उसके साथ ही था सारा की मदर सारा को लेकर बहुत ही परेशान है मुझे लगता है कि सारा इतनी टफ नहीं है इस वर्ल्ड में अगर उसे जीना है तो उसे टफ बनना पड़ेगा वो सारा को अपने साथ रहने के लिए भी इन्वाइट करती है पर सारा को अच्छा नहीं लगता वो समझती है कि उसके मदर उस पर हमेशा से ही जादा टफ थी घर आते वक्त सारा और बच्चे है कि उसके हस्बन के क्रेव पर जाकर आया है उसके बाद नेक सीन में मारा और एक मेन कैरेक्टर इसका नामें टीटो इसे कुछ लोगों पर नजर रखते हुए हम देख सकते हैं उसने फिर जाकर एक गाड़ी जोरी किये जिन लोगों पर वह नजर रख रहा था उनकी गाड़ी से उसने गाड़ी ठकरा दिये एक्सिडन्ट की वज़े से उन लोगों की डिक्की खुल गए, उस डिक्की से उसने कुछ निकाला और भागने लग गया, वो लोग भी उसके पीछे भागे, सारा अवे अभी घर पहुची थी, तो टिटो भी उसके पीछे भागते भागते घर में बहुच जाता है, उसके ब पता नहीं चलना चाहिए, जिन लोगों से टिटो ने कुछ चोरी किया था, एक गैंक के मिंबर है, वो उनके बॉस के पास आया, उनका बॉस बहुत ही गुसा है, कहता है, जिल्दी से जाकर उसे ढूंडो, राग में टिटो फिर से सारा के घर पर आता है, वो नौक करता है, पर सारा डोर ओपन नहीं कर रही थी, तो गहता है, कास तोड़कर में अंदर आ जाओंगा, सारा फिर डोर ओपन कर देती है, वो वाश रूम गया, और वहाँ से उसने एक बैक निकाला, इस बैक में बहुत सारे ड्रक्स पड़े हुए है, वो सारा से कहता है, मैं कुछ ड्र लखोंगा, तो यह परफेक्ली सेफ रहेंगे, तुम्हें भी मैं 40% देता रहूंगा, सारा इसके लिए उसे मना करती है, पर वो कहता है, अगर तुमने मना किया, तो मुझे तुम्हें मार डालना पड़ेगा, चाकु लगा कर उसे ओधमका रहा था, सारा भी अब इसके लि रात आ रहा है, जिस आदमे ने उसके हस्बंड को मारा, उसके बारे में उससे पूछ रही थी, बेन बहुत ही शौक में है, और वो कुछ भी बोल नहीं पाता, सारा भी समझ लेती है, उसका ये सब करना कुछ गलत है, आज राट टिटो फिर से सारा के पास आया, वावर वो टिवी ओन करता है, और हैंग आउट कर रहा था, सारा उससे पूछती है, क्या तुम मेरे हस्बंड के बारे में जानते हो, एक्चुली पुलिस ने सारा के हस्बंड पर इलजाम लगाया था, कि वो ड्रग डिलर है, सारा को लगता है, कि ये पॉसिबल नहीं है, इसलिए उस से पूछती है, क्या वो उसके हस्बंड को जानता है, टीटो इसके लिए मना कर देता है, इन दोनों में बातचीद होती है, जिसे सारा को पता चलता है, कि ये ड्रग्स टीटो ने एक मॉब से चुराय हुए है, ये सुनकर वो बहुत ही डर जाती है, तो टीटो से कहती है, क वो भी तो एक ड्रग डिलर ही था, सेरा उसे कहती है, कि उसके साथ बेन था, वो ऐसे ड्रग्स नहीं सेल कर सकता, ड्रग्स सेल करना, इस सारा बहुत ही घटिया चीज समझती है, इस पर टीटो को गुसा आ गया, और वो वहाँ से चला गया, इसके बाद नेक्स डे, और सार सेरा के पास अब इतने सारे पैसे है, तो कुछ गलत ही कर रही होगे, वो उसके पास जाता है, और पूछता है, कि तुम कितना चार्ज कर रही हो, सेरा को इस पर गुसा आया, पर इस चीज को उसने इग्नोर कर दिया, सेरा और बच्चे या आज का दिन बहुत ही अच्छा से स्पेंट करते हैं बूवी देखते हैं कुछ अच्छा खाना खाते हैं सेरा बहुत ही टेंशन में थी तो उसने ज्यादा ही वाइन पीली थी उसके वाश्रूम में ही ड्रक्स पड़े थे यह वो करने वाली थी तब उसकी बेटी ने उसे कॉल कर लिया जिस कंपार्टमेंट से उल्टी करवाई उसे अच्छे से उसने वाश किया रात में जब टीटो फिर से खर पर आता है तो सारा डोर नहीं खोल रही थी उसने काश तोड़ दी और वो अंदर आ गया वो ड्रक्स के बारे में सारा से बुश्टा है पर सारा कुछ भी बात नहीं कर रही थी यहां क् करती है कि विलीज हमें कुछ भी मत करो तुम जो भी कहोगे यह सब मैं करने के लिए रेडी हूँ टीटो फिर उसे डायरेक्ली बिटरू में लेकर जाता है वो उसके साथ इंटिमेट होने की कोशिश कर रहा था अस्यारा उसे रेजिस्ट करती है एक चीज लेकर उसके सर मे मारती है वो फिर भी उसपर हावी हो रहा था सारा के हाथ में नाइफ आगे वो इसने उसपर वार कर दिया टीटो ब्लीड होकर वही उसकी डेथ हो गये इसके बाद फसली उसने अपने बच्चों को रूम में बन कर दिया अब उससे क्या करना है यह समझ में नहीं आ रहा थ तबी डोर पर पुलिस की नौक आई सारा के घर से शोर शराब हो रहा था तो किसी ने पुलिस को कॉल कर दिया था ये आसपास सब घर देखते हैं बहुत सारे मैसिहा पड़ी हुई है टूटा हुआ काज भी ये नोटीस करते हैं इन्हें पता चल गया कि सारा को कोई मार रहा था सारा कहती है मुझे किसी ने भी नहीं मारा वो इससे रिपोर्ट नहीं करना चाती है इसमेसे एक पुलिस ओफिसर कहता है कि तुम जैसे औरतों को क्या मार खाना अच्छा लगता है सेरा को इस पर गुस्ता आ गया और इन दोनों पुलिस को घर से बाहर निकाल देती है नेक्स डे वो अपनी मदर के पास आई वो मदर से गयती है कि आज मेरी नाइट शीफ्ट है तो बच्चों को अपने साथ रखना आज सेरा को अपने बेटे को डॉक्टर के पास लेकर जाना था पर इसके बारे में वो भूल गए उसकी मदर इस पर उसे डाटती है कहती है कि तुमने अपना हाल क्या बना लिया है तुमने उस आदमी के साथ शादी की और सब कुछ बिगार डाला तुमने एक अच्छे कॉलेज में जा सकते थे अपना एक अच्छा करिया बना सकते थे और वो निकला तो क्या एक घटिया ड्रग डिलर सेरा कहती है कि वो ड्रग डिलर नहीं था सिर्फ पुलिस ने इस सब कहा इसका मतलब यह सच है ऐसा कुछ भी नहीं है उनसे पूछ रहा था कि टीटो कहा है एक्चुले इन दोनों फ्रेंड्स को टीटो के बारे में कुछ भी पता नहीं था इसे मॉप के बोस को कोई फरक नहीं पड़ा और इन दोनों को उसने मार डाला रात में सहरा एक टूल्स के शॉप में आई हुई थी वहावर उसने नाइव्स एक्स यह सब बाई किया वहाई कैशियर थी जो मजाग में गहती है क्या अपने हस्बन को तो यह मारने की कोई भी ज़रुवत नहीं है उसे सिर्फ घर से बाहर निकाल दो इस डायलोग से यह सीन बहुत ही क्वर्क की बन जाता है नेक्स सीन में हम डारेक्टली देख सकते हैं कि टिटो को अब वो काटने वाली है दिल पर पत्थर रखकर उसे काट डालती है मूवी के फर्स्ट में हमें जो सीन दिखाया गया था इसी का प्रीक्याप था इसके बाद उसने टिटो की बोड़ी अलग-अलग बैक्स में रखी और डस्बिन में जाकर वो फेक आई अब नेक्स डे सारा अपने बेटे बेन को लेकर डॉक्टर के पास आई हुई है बेन कुछ भी बोलता नहीं इसलिए वो यहाँ आय हुए है डॉक्टर सारा से गहती है जब तुमारे हज़्बन की डेथ हुए तो बेन वही था उसे बहुत ही बड़ा सत्मा लगा और इस वज़े से ओ किसी से भी बात नहीं करना चाहता उसका बेन इन सब मेमरीस को दबा देना चाहता है जब यह सब बहार निकलेंगी तभी यह बोल पाएगा इस बात से सारा थोड़ी सी अनकमफटेबल होगे गुस्से में वहाँ से चली गई सारा की बेटी अगर किसी वर्ड को पकड़ लेती है तो उसे ही दोराती रहती है उसने इस बार टीटो यह वर्ड पकड़ा हुआ है वो बार-बार टीटो टीटो बोल रही है सारा जहार रहती है उसके आसबास पूरे एरिया में मौब के लोग टीटो को ढून रहे है उसमें सेगाद में सारा की पेटी को टीटो टीटो कहते नोटिस करता है इन्हें फिर शक जाता है और वो सारा के घर के सामने उस पर नज़र रखते हैं सारा जब घर पर आई तो उसे विजीट करने के लिए एक सोशल वरकर को लगता है इस सारा अपने बच्चों का खयाल रखने के लिए एलिजिबल नहीं है उसे कहती है कि तुम्हें अपने बच्चों के बारे में सोचना चाहिए कल क्या हुआ था ये तुम मुझे सच सच बताओ सारा गुस्से में उसे बता देती है कि एक आदमी मेरा रेव करने के लिए आया हुआ था मैंने उसे स्टैप किया और वो वहाँ से चला गया अब इस सोशल वर्कर अपने रिपोर्ट में क्या लिखेगी इससे उसे कुछ भी फरक नहीं पड़ता उसे लगता है कि उसने जो किया इस सब सही किया सैरा ने घर के बाहर मॉप की गाड़ी उस पर नज़र रख रही है ये चीज उसने नुडिस की वो उन्हें छुप कर देख रही थी मॉप के लोगों ने भी देख लिया वो फिर जल्दी से अपने बच्चों को लेकर पीछे के दरवासे से चा रही थी तबी इन लोगों ने उन्हें घेर लिया उसे वो धमकाते हैं और टिटो के बारे में बुच्चते हैं इनकी बात चीज चल रही थी तबी मॉप का बॉस भी वहाँ पहुचा बेन अपनी मदर को बचाने के लिए जल्दी से वहाँ से भागता है वो रोड पर आया और उसने कच्रे की गाड़ी को रोक लिया गाड़ी के ड्राइवर्स ने नोटिस किया कि हाँ चल कह रहा है वो लोग फिर सारा को बचाने के लिए वहाँ पहुचे बेन मॉप के बॉस को देखकर बहुत डिस्टब हो चुका था सारा उससे पुछती है कि फादर को जिस आदमे ने मारा था क्या ये वही है बेन इस पर हा कहता है जल्दी से फिर ये सब वहाँ से भाग जाते है वो फिर अपने मदर के पास आई हुई थे लास्ट टाइम उसने मदर से अच्छे से बात नहीं की तो उसे बुरा लग रहा था वो अपने मदर से कहती है कि तुम बहुत ही स्टिक्ट थे पर वैसे ही होना चाहिए कुछ भी हो जाए पर तुम एक अच्छी मदर थे हमेशा मुझे चीरव कैसे करना है ये तुमें आता था उसकी मदर को भी बुरा लगा है वो कहती है कि तुम में और तुमारे हस्बन में जो प्यार था ये कभी भी मुझे नहीं मिला मैं समझ नहीं सकती थे तुमारे फादर के साथ मेरे पास कोई आप्शन नहीं था इसी वज़े से मैंने शादी की थे तुम और तुमारे हस्बन में जो भी था यह बहुत ही special था जब घर में सब लोग सो गए तो सारा के पास फिर से गैंग का एक member आया उसे पुछता है कि टीटो का आया सारा कहती कि मुझे यहाँ कोई भी तमाशा नहीं चाहिए तो में टीटो ही चाहिए तो उसे एक घंटे में लेकर आऊंगे इसके बाद वो रेडी हुए एक बैक लेकर बोस के पास पहुच आती है बोस पुछता है कि टीटो का है उसने बैक से डारेक्ली टीटो का हेड ही निकाला सारा इतनी डेंजर है तो यह देखकर बोस हसने लग गया सारा फिर बोलती है क्या तु मेरे हस्बन को जानते हो यह सुनकर बोस की हसी बनोगे उसने रियलाइज किया कि अब बदला लेने के लिए आई हुई है उसे मारने के लिए एक आत्मी आ रहा था तो टीटो के सर में उसने गन चुपाई थी जोसने बाहर निका लिए वो आदमी रुका नहीं तो सैरा ने भी उसे गोली मार दिया बोस ने भी सारा पर गोली चलाने की कोशिश की पर उसने मीज कर दिया सैरा बोस पर भी गोली चला दिया उसे मारने से पहले उसे पुछती है कि मेरे husband को तुमने मारा क्यों वो कहता है कि एक आदमी ने मुझसे पैसे लिये थे उसे मैं मारने गया था पर तुमारे husband से देखा नहीं गया वो अपने काम से काम रखता तो बच जाता उसने उस आदमी को बचाने की कोशिश किये और मैंने उसे मार डाला यह बॉस अब गन रीच करने ही वाला था पर सारा उसकी सर में गोली मार देती है सारा ने जो भी सब बॉड़ी पास डजबिन में रखे जब पुलीस को मिले तो पुलीस को लगा कि गैंग वार होगा इस पर उन्होंने कुछ भी investigation नहीं की इसके बाद थोड़ा टाइम गुजर चुका है और सारा ने अब अपने पती का बदला ले लिया है वो पहले confused थी सब लोग को लगता था कि उसका husband drug dealer है पर अब उसमें confidence है वो जो समझती थी वो सश था उसका husband एक अच्छा आदमी था तो अपना confidence उसे फिर से मिल चुका है वो अपने आपका खैल भी नहीं रखती थे इस scene में वो बहुत ही well traced है वो फिर से grocery shop में ही है या इस store का employee फिर से उसके पास आता है कहता है तुम्हारा business अच्छा चल रहा होगा वो कहता है मुझे भी तुम्हारे साथ intimate होना है सैरा फिर अपने बेटे को एक chocolate दिलवाती है उसका rapper इस employee को दे देती है कहती है इसका bill तुम pay कर देना या employee कहता है तुम सोच कह रही हो सैरा कहती है अगर फिर से तुमने मुझे से इस तरह से बात की तुम्हारे manager के पास जाऊंगी उससे कहूंगी कि तुमने मेरे बच्चों के सामने अपने private parts उने दिखाया है या employee डर जाता है ऐसा अगर हुआ तो उसे बहुत पड़ी जेल हो जाएगी वो कहता है मेरा manager कभी भी तुम पर विलिव नहीं करेगा सारा गहती है उससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता जैसे के हमें पता है सारा की बेटी हमेशा एक की चीज़ पकड़ लेती है वो ही बार-बार दोहराती है वो अभी भी इस employee के private part के बारे में दोहराने लग जाती है इस चीज़ से employee बहुत ही डर जाता है इसके बारे में वो कुछ कर भी नहीं सकता यह movie का last scene था और इससे हमें पता चलता है सारा की किस तरह से development हुई है उसकी मदलों से कहती थी कि तुम्हें tough बनना है उसी तरीके से वो tough बन चुकी है उसने अपने husband का बदला लिया कोई भी आदमी उसे कुछ भी कह कर जाएगा यह पॉसिबल नहीं होने देखे इसी तरीके से movie end होती है और आप कोई वीडियो चलागा तो ब्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आथ रहता हो तो ब्लीज इस चैनल को सबस्क्राइब कर दीजे बेल नुटिवेशन आइकोन दबाने में मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमी के साथ तब तक के लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिया सेरा की तरह